Hello everyone, welcome to DaNeuz. आज की पहली खबर है सैफ अली खान से रिलेटेड। सैफ अली खान को अपनी नेक्स्ट मूवी की शूटिंग के दौरान ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल की वजह से पुरानी इंजरी में वापस तकलीफ होनी चालू हो गई, जिसके कारण उनको एल्बो surgery करवानी पड़ी, जो कि हुई कोकिलाबेन हॉस्पिटल में। पूछे जाने पर सैफ अली खान ने कहा, it is part of wear and tear of what we do. अगली अपडेट है सुहाना खान से रिलेटेड। सुहाना खान को एज अ गेस्ट इनवाइट किया गया था Paris fashion week के लिए, जहां सुहाना ने अनन्या पांडे के लिए चीयर किया, क्योंकि ये अनन्या पांडे का डेब्यू था इंटरनेशनल रनवे में। उन्होंने अपनी इस ट्रिप की फ़ोटोज़ भी इंस्टाग्राम पर शेयर की हैं with the caption Paris in the rain. वहीं एक्ट्रेस अनन्या पांडे ने भी फ़ोटोज़ शेयर किया है इस ट्रिप का। नेक्स्ट अपडेट है खिचड़ी टू की ओटीटी रिलीज से रिलेटेड। खिचड़ी टू सिनेमाज में नवंबर 2023 में आई थी, जो कि अब स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जी फाइव पर नाइन्थ फरवरी को अवेलेबल होने वाली है। बता दें, इस मूवी में आपको सुप्रिया पाठक, राजीव कुल्हाड़ी जैसे एक्टर्स देखने मिलेंगे। ये एक कॉमेडी मूवी है जो खिचड़ी का फॉलोअप है। अब बात करते हैं अजय देवगन की नेक्स्ट फिल्म शैतान के अराउंड। शैतान का टीजर आउट हुआ है। ये एक सुपरनेचुरल थ्रिलर फिल्म होने वाली है जो एट्थ मार्च को सिनेमाज में आएगी। इस टीजर को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा गया है, वो पूछेगा तुमसे, एक खेल है, खेलोगे? पर उसके बहकावे में मत आना। इस मूवी में अजय देवगन के अलावा आर माधवन और ज्योतिका भी लीड रोल प्ले कर रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है Arijit Singh की इस अचीवमेंट के अराउंड। Arijit Singh बन गए हैं first Indian artist जिनकी Spotify पर हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए हैं। बता दें कि फर्स्ट आर्टिस्ट है एड शीरन जिनकी सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, और फिर सेकेंड नंबर पर है Arijit Singh, जिन्होंने टेलर स्विफ्ट, बिली आइलिश और ड्रेक जैसे बड़े सिंगर्स को पीछे छोड़ दिया है। नेक्स्ट अपडेट है अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की आने वाली फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ से। मूवी का टीजर आउट हुआ है जो कि है वन एंड हाफ मिनट्स का, जिसमें आर्मी टैंक्स, ट्रक्स और एरियल शॉट्स देखने को मिल रहा है। टीजर बहुत ही एक्शन पैक्ड है और टीजर देखते फैंस की उम्मीद काफ़ी बढ़ गई है। अब बात करते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी से रिलेटेड। उन्होंने कहा कि वो मुंबई कभी स्टार बनने नहीं आए थे, वो बस एक्ट करना चाहते थे, क्योंकि मुंबई के थिएटर्स में दिल्ली के थिएटर से ज़्यादा पे किया जाता था, तो उन्होंने यहाँ आके एक्ट करने का सोचा था। अब खबर है Sanjay leela भंसाली के अराउंड। Sanjay leela भंसाली सर एक नई फिल्म लेकर आ रहे हैं जिसका नाम है लव एंड वॉर। इस प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने विकी कौशल एंड रणवीर आलिया को कास्ट किया है। ये मूवी एक लव सागा होने वाली है जो क्रिसमस 2025 में रिलीज़ की जाएगी। अगली अपडेट है माधुरी दीक्षित से related. Madhuri Dixit dance Deewane show जज कर रही हैं और शो के दौरान उन्होंने एक साड़ी पहनी थी, रॉ मैंगो साड़ी, जो कि थी पिंक और वॉयलेट कलर की। बता दें इस साड़ी का कॉस्ट था सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। आपको ये साड़ी कैसी लगी कमेंट करते हुए बताएं।
अब बात करते हैं टेलीविज़न शो बरसाते के बारे में। शो का आखिरी एपिसोड शूट हुआ है और शो एंड होने वाला है। इसमें शिवांगी जोशी और Kushal Tandon lead roles play कर रहे थे। इस शो को ऑडियंस से बहुत ज़्यादा प्यार मिला था। शो खत्म होने की न्यूज़ खुद लीड एक्टर्स ने सोशल मीडिया में दी है और स्टोरी में पोस्ट करते हुए लिखा है, last day of shoot, what a beautiful journey it was, goodbye Barsatein, until next time. Update है शार्क टैंक के नए शार्क और ओयो रूम्स के सीईओ रितेश अग्रवाल से रिलेटेड। रितेश अग्रवाल दिसंबर 2023 में ही फर्स्ट टाइम पेरेंट बने हैं और इसकी न्यूज़ उन्होंने सोशल मीडिया में पोस्ट करके दी थी। अब उन्होंने इंटरव्यू में फादरहुड पे बात की है और बताया है कि क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं उनको। उन्होंने ये भी कहा कि ये साल उनके लिए बहुत कुछ नए एक्सपीरियंस लेकर आ रहा है और वो ट्राई कर रहे हैं सब सही से करने का। अब अपडेट है ऋतिक रोशन के लेटेस्ट रिलीज के बारे में। फाइटर मूवी 25 मार्च को रिलीज़ हुई है और तब से ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में फिल्म ट्रेंड करने लगी है। बता दें कि फिल्म ने पहले ही दिन लगभग 25 करोड़ की ओपनिंग की है। ऋतिक के अलावा फिल्म में लीड रोल पर है दीपिका पादुकोण और अनिल कपूर। फिल्म के डायरेक्टर हैं सिद्धार्थ। आखिरी अपडेट है तमन्ना भाटिया के बारे में। तमन्ना रिसेंटली अपनी पूरी फैमिली के साथ गुवाहाटी कामाख्या देवी के मंदिर गई थी। इसकी फोटो उन्होंने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है और कैप्शन में लिखा है, sacred moments with loved ones. Now that's the end. Thanks for watching.